असलाम लीकुम मैं हापकास बबलुला हुरी भाई आज की वीडियो काफी important और useful होने वाली है उन सब के लिए जो एक नया phone buy करना चाहते हैं बट confused रहते हैं कि यार मतलब कौन सा phone buy करें अगर वो online search करते हैं तब भी confused हो जाते हैं मतलब काफी वीडियो देखते हैं किसी में कोई कहरण ना ले और market में जाते हैं वहां पर दुका अंदर उनको confused कर देता और इसी confusion के चलते हुए अगर आप किसी wrong phone पर पैसे लगा दोगे न तो फिर तो आपको पता क्या होना है तो आप अपने लिए एक best phone कैसे भाई कर पाओगे आज किस वीडियो में simple और clear टिप्स आपको देने वाला हूँ जिससे आपकी confusion भड़ेगी नहीं clear होगी लाइक कहना गया मैं भूल जाता हूँ आप करना ही भूल जाते हो वीडियो को तो वीडियो अच्छी लिखते है तो मेरे भाई लाइक भाई कर दिया करो थोड़े सा मतलब अंदर से motivation आता है और share भी कर देना नहीं हो तो चैनल को subscribe भी कर लेना next वीडियो आपको मिलती रहे आपको camera के लिए phone चाहिए आपको gaming के लिए phone चाहिए या फिर day to day normal type के use के लिए आपको phone चाहिए तो जितनी clarity चीज़ पे आपके mind में होगी आपको एक अच्छा phone decide करने में ये काफी help करेगी एक और चीज़ यहाँ पे add कर दूँ कि कभी भी किसी company का fan बनके phone मत भाई किया करो मतलब ऐसा नहीं है कि मैं Honda ही लैसा मैं उपो ही लैसा मैं वीवो ही लैसा ठीक है अगर किसी brand ने कोई अच्छा phone दे दी आपने उसको use कर लिए next आप upgrade करना चाहरे हो आपका होता है मैंने इस brand का use गया मुझे उसी brand के अंदर अच्छा मिल जाए और वो जो brand है वो अपन मार्केट में analysis करो मार्केट को देखो कहां पर अच्छी value मेल रही है कौन सा brand अच्छी value दे रहा है सिरफ उसकी तरफ जाओ brand का fan बनके कभी भी phone मत लो एक और जूरूरी point कि किसी भी phone को उसकी launch date पे unboxing videos देके मत भाई किया करो मतलब आपको बता एक तो market में price drop के trend चल रहे है recently जो कैमन 30 टेकनो में launch किया था 63,000 पे में कुछी दिनों में 5,000 पे का price cut लग गया मतलब जिन लोगों ने unboxing देके या launch date पर buy कर लिया होगा जाके वो तो रगड़े गे ना उनको तो loss हो गया तो इसलिए एक तो launch date पे phone को मत लिया करो price drop आजकल चल देए थोड़ा था wait ज़ वीडियो में brand collaborations में बन रही होती है और उनमें आपको ज्यादा कुछ बताया नहीं जाता पता सारा ही होता है creator को के इस phone की price कैसे आई है इस phone के अंदर क्या cons है क्योंके जाहर है एक expert के हाथ में आप phone दोगे ना तो उसको पता चल जाता है क्या चीज़ है बट वो नहीं बताता आपको उस video के अंदर और इसलिए अगर आप unboxing video देखके लेने जाओगे phone नुक्सान करोगे एक proper review का wait किया करोगे अगर आप किसी प होता है phone उसके बाद जब market available आता है तो मेरे पास आ जाता है phone मैं उसको experience कर रहा होता हूं को 5-6 दिन मुझे experience पर लग जाते हैं आप लोग धेर लगा दे तो नीचे comment का कि सारो ने video डाल दी या आपने नी डाली भाई उन्होंने डबे खोले हैं मैंने unboxing नहीं करनी मैंने review कर आप लो लेकिन अगर आप किसी पर depend कर रहे हो वो आपको बताए कि phone अच्छा है या नहीं है तो फिर एक proper review का wait करो एक आदत आपको छोड़नी पड़ेगी एगर आपको एक अच्छा phone लेना ना तो design को देखके phone को buy करने वाली आदत अपनी छोड़ दो ठीक है या design पैसा वेसना आपको चूना ना लगे आज कल social media का दो रहा है वो जो short videos होते हैं जैसे tik-tok पे देख लो आप वहाँ पे phones के design जो है न वो चल रहे होते हैं तेरा मेरा है प्यार अलग तो बस वो उसके चकर में लोग भज जाते हैं उसके प्यार में और जाके device उन्हों ले ल priority पे नहीं होना चाहिए क्योंकि first priority पे आपने रखना है performance को, chipset को, hardware को एक अच्छा performance hardware अगर आपको phone में मिलेगा तो आपका core experience है device को use करने का वो काफी better रहेगा और अगर आपने गलत hardware वाला phone buy कर लिया है like उसका under power type का hardware है पैसो के हिसाप से performance भी निकल रही, device भी hang हो के च जो worst chipset of the year snapdragon 680 या 685 अब ऐसा नहीं है कि snapdragon के अंदर कोई अच्छे hardware नहीं मिलते है बट इन्होंने पकड़ा एक ही हुआ 680 या 685 वो ही chip काई जा रहे है हर range में 25-30,000 पे से लेगे 60-70,000 इवन जो हमारा कॉमी hardware है Helio G99 वीगोटल 924 में 26-23,000 पे से मिलना start हो जाता है और राइट प्राइस पे एक राइट हाडवेर बाय कर लिया ना तो आपका मज़ा दुबाला हो जाएगा लाई हाडवेर की कमी नहीं है Matrola G54 आपको Demensity 70-20 का hardware दे रहा है 40-45 के कैटेगरी में इवन OPPO यह आपको Reno 11F में दे रहा है Demensity 70-50 का hardware बहुत हाडवेर अवेलेबल है यह ब्रैंड लगा नहीं रहे आपने प्रॉपर इनका बाय कोट करना है ताकर यह सारे लाइन पर आजएए आपको एक अच्छा hardware प्रवाइड करें और किसी को गर गेमिंग करनी है तो जाहर है गेमिंग के लिए मिनिमम क्राइटेरिया 60 fps है मेरे हिसाब से 40 fps आज कल डबा पैक सारे ब्रैंड उनमें 40 fps मासवाई दो फून है एक रहनो लेवन एफ है जो जिसमें आपको 75,000 बे के रेंज में 60 fps गेमिंग मिल जाती है बट वो स्टेबिलिटी नहीं दिखाता इतनी fps में 60 fps में और कैमन 30 प्रो रिसेंट लिया है 90 fps देता है जी 100 ग की टेक्नो ब्रैंड पर इतने पैसे लगाना जो ना इस इंक वर्थ इत नहीं है लोगों क्या स्टूशन रह जाता है फिर वो जाते हैं केट फून की तरफ यह जो लोकल वाले यूस्ट फून है जैसे MI10T, POCO F3 या फिर रियलमी GT Master Edition वो मार्केट में वेलिबिलिटी उनकी बह ट्रैक्ट करता है अब यह देखो यह फून मैं यूज कर रहा हूं एक्सपीरिया 5 मार्क 3 है 45,000 पर की कैटेकरी में स्नैप्रेकन ट्रिपल एट का हाडवर है यह चीजें यूजर को ट्रैक्ट करती है वो मार्केट में जाके वो चूना लगवा लेता है क्योंकि मार्केट म परफॉर्मंस के साथ एक ज़रूरी जो चीज आपने मांड में रखनी वो है रैम स्टोरीज का कॉंबिनेशन के आज के टाइम पर 2024 में कितनी रैम और कितनी स्टोरीज होनी चाहिए 30,000 पर का बजट अगर आप लगा रहे हो किसी फून पे तो कमजगना 618 का रैम इस से नीचे होगा तो फिर वो compromised वाली category आजाएगी तो मार्केट में जाते हो दुकान दार जो चार जमा चार चार, छे जमा चे आड़ जमाड जो रैम आपको बता रहे होते हैं वो जो जमा वाली रैम है वो लोलीपोप रैम है वो लोलीपोप की कैटेगरी पर उसका कोई वाइदा नहीं है असल वाली रैम ही आपके काम आएगी और जो स्टोरीज है अगर आपको 25,000 अरपे से नीचे का बज़र लगा र आईफोन में तो मतरब डिफरेंट होती है थोड़ी तो यह के एमसी स्टोरीज पुरानी टाइप की स्टोरीज है टाइम के साथ साथ जैसे जैसे डेटा फिल होगा अगर लगा रहे हो लगा सकते हो लेगिन अगर अगर अब 30,000 पर से उपर का बज़र है तो कोशी यह करो अगर रियलमी 667 है को 33-34 में आपको मिल गया तो स्टिल आप जा सकते हो कुछ कंपरॉमाइस के साथ लेकिन प्रेफर आपने करना है कि आपको यूफा स्टोरीज वाला फून मिले डिस्प्ले प्रायोडिटी को भी अपने माइंड में जरूर रखना क्योंकि एक फून में ज्यादा जो इंपोर्टन चीज आ वो इसका डिस्प्ले भी होता है सारा ताइम आपने डिस्प्ले के साथ इंट्रेक्ट करना है तो डिस्प्ले क्वालिटी भी बैटर होनी चाहिए और डिफेर्ट टाइप के डिस्प्ले आप यह अपकी प्रायोड प्राइस सेग्मेंट या OLED को prefer करोगे बाकि 90 Hz लेना है या 120 Hz लेना है ये budget के हिसाब से किस device में कहां पर क्या offer किया जा रहा है किसी review में क्या opinion दिया जा रहा है तो ये चीज़े आप देख लेना और जहां पर resolution की बात है ना देखो 25,000 पर अगर आप किसी phone पर लगा रहे हो या इसे नीचे का budget आप फिर आप 720p resolution वाला phone भी आपको मिल रहा है तो आप देख सकते हो IPS में और अगर आप 25,000 पर से उपर की category में आ जाते हो तो फिर आपने full HD plus resolution वाला phone ही लेना है चाहे वो AMOLED हो OLED हो या IPS display हो 720p resolution वाला phone आपने 25,000 पर से उपर उस पर एक रुपया भी spend नहीं करना तो आजकल curved display और flat displays का भी trend चल रहा है कुछ लोगों को curved display अच्छे लगते हैं जरा थोड़ी खुबसूरती होती है उनके अंदर लेकिन मैं personally थोड़ा flat display को prefer करता हूँ आपकी जो choice है नीचे comments में मुझे जरूर बताना camera वाला जो segment है यह भी बड़ा important है इसको भी ignore नहीं किया जा सकता तो आजकल आपको पता है जरा number game cameras की ज्यादा चल रही है 50 megapixel, 108 megapixel, 200 megapixel तक मतलब sensor offer किये जाते हैं मतलब दोड़े लगी हुई है megapixel को megapixel के number को मत देखा करो कि भाई इसमें 200 megapixel है यही तो मतलब चाहिए था म बड़ा काम होता है अगर किसी फोन में 12 megapixel का भी sensor है ना उसकी post processing तकड़ी है जैसे google pixel के phone ले लो आप इवन आइफून आप ले लो या फिर sony के phone आप ले लो 12 megapixel से result produce कर देते हैं जो दूसरे हमारे डबा पक फोन 200 megapixel से produce नहीं कर पाते तो post processing बड़ा matter करती है तो यह megapixel की number नबर गेम पर मत जाया करो या मतलब बैक पर दो sensor तो camera दो ही अच्छे मत दो नहीं वैसे तीन भी हो जाए ना काम का sensor हो जाए वो ही अच्छा रेल्यू कटे वाले जो है न दो-दो megapixel लिए बदा नहीं कौन-कौन से sensor जीप से लगा के camera की number गेम पूरी करते हैं उनके पीछे मत भागो देखो camera actual किसके अच्छे हैं किस brand की कितनी post processing बैटर है let's suppose अगर आप कोई phone cameras के लिए लेना चाहते हो तो उसके phone के review का wait करो उसके review camera कैसे perform कर रहा है जो आपको reviewer है वो क्या चीज़ बता रहा है कि camera उसके अच्छे हैं या नहीं है फिर decide करो battery और fast charging के combination को कभी भी ignore ना करना क्योंकि यह भी बहुत जरह जरूरी है अब अगर आप 35,000 पे से उपर का budget spend कर रहे हो ना तो कम अज-कम 5000 mm बैटरी तो आपको डब 42,000 पे की category में है उसका कौन है उसकी fast charging उसमें 15 वाट की charging इनों दी हो यह बैटरी उसकी ठीक हा 5000 mm की तो charging को आपने जरूर देख लेना है कम अज-कम 33 वाट की charging को डबे में charger होना चाहिए यह Samsung वाली जो बदमाशी है ना मतलब 1,000,000 पे वाला जो phone है उसके डबे में भी charger न तो यह होनी चाहिए देखो software experience भी एक बड़ी important चीज है इसको भी बड़ा ध्यान में रखना लेट स्पोस आपने किसी एक brand का यूई चलाया है OnePlus का आपने चला लिया Oxygen OS या पिर Samsung का वन यूई चला लिया या पिर Google Pixel में आपने stock Android वगरा चला लिया क्यूंकि उनमें ब्लॉ software है कुछ long run में फिर मसले मसाइल भी शुरू हो जाते हैं तो वहां से Samsung UI से या दूसरी UI से आने वाला जो बंदाना वो तो irritate हो जाएगा और अगर कोई Infinix techno का user है वो काफी time से चला रहा है वो used to as UI के साथ वो नजाम चलता रहेगा उसका तो यह बड़ा important factor है अगर आप किस दूसरे एक brand से दूसरे brand के UI पर switch करें हो ना थोड़ा सा search कर लिया करो थोड़ा सा review देख लिया करो कि किस तरह का user experience है software का और जो बाकी update को लेकर है कि update तो अब mention होनी चाहिए जो भी डबा बैक phone अप लो नो कम अजगम 2 साल की major android update होनी चाहिए brand को mention करनी चाहिए अपने social media handle पर या कहीं पर भी और अगर कोई brand mention नहीं कर रहा है बाइकट करो मत बाइकरो उसका phone क्योंकि future में आपको software update मिलनी नहीं है आपका दोस्त एक latest update यूज अपना करके phone को use कर रहा होगा और आप उसके सामने पुराना UI चला रहे होगे वो latest feature आप enjoy नहीं कर पाऊगे तो 2 major android update और 3 साल की security patch update जो brand इस चीज को ensure करता है अपने social media handle पर marketing material के साथ यूज करता है उसी brand को prefer करो बाकियों को छुटी करवाओ तो इस point को ignore ना करना देखो कुछ network connectivity होले point में आप एड़ कर दूँ और एक और चीज़ा इसके साथ कि 4G phone लेना चाहिए कि 5G phone लेना चाहिए पाकि आपको 5G hardware अच्छी price पर अगर मिल रहा हो ना तो prefer आपको 5G hardware ही करना चाहिए और obviously जब option नहीं होगी तो आप करोगे भी उसी को लेकिन अगर 4G hardware भी आपको मिल रहा है comparatively तगड़ा hardware है तो फिर आप 4G की तरफ भी जा सकते हो बट एक दो चीज़े mind में रखना कि 4G plus का जो sport देख लिया करो इसका होना भी ज़रूरी है अब मैं अपनी वीडियो के ending notes पे हूँ आलड़ी वीडियो लंबी हो गया लेकिन मैं जाते जाते एक ज़रूरी point को यहाँ पर एड़ करना चाहता हूँ जो है brand value और resale को लेके कि मेरे opinion के साब से कितना पैसा किस brand के उपर spend करन चाहिए तो हमारे जो local brand एड हुए है यहाँ पर लिस्ट में वीग होटल है या sparks है इनकी जो maximum worth है मेरे साब से इनका फून 30,000 पर से उपर को कोई भी नहीं लेना चाहिए 30,000 पर की निचे तक आपको अच्छे features देते हैं दूसरे brand से comparatively better features देते हैं तो आप इन पर पैसा ल दे रहे तो पैसा लगाओ otherwise इस पर पैसा spend ना करो आपको वो market value है resell नहीं मिलेगी इसकी फिर उसके लावा टेकनो इन फिनिक्स पर आते हैं यह दो brand जिन्होंने अपनी market में grip और resell अच्छी बना ली है लेकिन still 45-50,000 पर से उपर इन brands पे भी आपको पैसा spend करने के ना करके कुछ ना तो उस हिसाब से brand value नहीं है तो इन्फिनिक्स टेक्नो 45-50,000 पर बाकी OPPO, Vivo, Samsung और Realme यह वो brand है या Redmi वो brand है अगर यह आपको 100 के तक भी, 1.500,000 तक भी कोई अच्छी चीज out of the way जाकर दे देते हैं तो definite आप इन पे पैसा spend कर सकते हो comparatively आपको better reselling के OPPO, Vivo, Samsung या Redmi जैसे brand है आपको कुछ भी overpriced device आपको थमा देंगे तो वो आप ले लोगे तो वो market में अच्छी निकल जाएगी ऐसा नहीं है इनके जो थके वे wrong phone है उनको नहीं भाय करना जो इनके hot phone है मैं उनकी बात कर रहा हूँगा तो इसी के साथ ही यह ग्यान भरी यह informative भरी वीडियो को मैं close करता हूँ क्योंकि वीडियो आलड़ी बड़ी लंबी हो गी है तो उमीद है कि आपकी जो confusion है वो काफियत तक clear होगी होगी still कोई confusion है भाई वीडियो के comments में आजो वहाँ पर आपको guide करता हूँ वीडियो अच्छी लगी हो तो like है subscribe करके आप जा सकते हो मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में thanks for watching अला आफेज